Welcome back दोस्तों। देखो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ेंगे rule of Maharaja Pratap Singh, rule of Maharaja Pratap Singh. ठीक है दोस्तों, महाराजा PRATAP SINGH की अगर आप बात करें, देखो सबसे पहले फाउंडर जो है modern state of Jammu and Kashmir आप बोल सकते हैं मिस्टर गुलाब सिंह। गुलाब सिंह के बाद में उनके बेटे रणबीर सिंह, रणबीर सिंह के बाद में हमने देखा कि उनके बेटे हैं PRATAP SINGH। तो यानी कि आप ये बोल सकते हैं ये तीसरे रूलर है जो jammu and kashmir पे रूल करने वाले हैं। इनके टाइम पे डिफरेंट आपको देखेंगे रिफॉर्म्स देखने को मिलेंगे। इस वीडियो में इन्हीं को पढ़ेंगे, छोटी वीडियो होगी, वीडियो में आप बने रहें, इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेगी, बहुत ज़्यादा चीज़ें आपको सीखने को मिल जाएगी। चलिए when we talk about rule of Maharaja PRATAP SINGH, दोस्तों महाराजा PRATAP SINGH के बारे में अगर मैं आपको दो चार बातें बताऊँ ना, देखो दो बातें याद रखें। एक तो कैनाल्स, एक तो कैनाल्स दोस्तों, कैनाल्स में इनका जो कंट्रीब्यूशन है, ठीक है जी, मिडीवल टाइम में ज़ैनुल आबिदीन थे जिन्होंने इतनी कैनाल्स बनवाई थी। मॉडर्न टाइम में आप देखेंगे तो मिस्टर PRATAP SINGH है जम्मू और कश्मीर में डिफरेंट कैनाल्स बनाते हैं जो आज भी सर्वाइव करती हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैनाल्स हैं। ठीक है, दूसरी बात अगर आप देखेंगे, दूसरी इनकी एजुकेशन के फील्ड में बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है, एजुकेशन के फील्ड में, because इतने तगड़े तगड़े कॉलेजेस ये बनवाएंगे, अपने आप में पहले ही कॉलेजेस थे, सबसे पुराने कॉलेजेस jammu and kashmir के उठाएंगे वो आपको मिस्टर PRATAP SINGH बनाते हुए नजर आएंगे। इनसे पहले कॉलेजेस नहीं थे, नो डाउट स्कूल्स थे, डिफरेंट स्कूल्स थे। हायर सेकेंडरी भी रणबीर सिंह ने बनवाई थी, अगर आपको याद होगा, रणबीर हायर सेकेंडरी वो भी आज तक है, लेकिन इनका टाइम पीरियड कॉलेजेस के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं rule of PRATAP SINGH। Number one, ये थर्ड किंग थे। क्रोनोलॉजी दोस्तों याद रखनी है, क्रोनोलॉजी, क्रोनोलॉजी पे jkssb आपको सवाल पूछेगा, उल्टे सीधे करके दे देगा, उल्टे सीधे करके दे देगा। आपको बोलेगा हाँ अभी PRATAP SINGH, रणबीर सिंह, हरि सिंह, गुलाब सिंह, बोलेगा क्रोनोलॉजी में लगाओ, तो आप लगाएंगे, बोलेंगे आप गुलाब सिंह, गुलाब सिंह के बाद में आप बोलेंगे रणबीर सिंह, रणबीर सिंह के बाद में PRATAP SINGH, PRATAP SINGH के बाद में हरि सिंह, और हरि सिंह के साथ में ही आप देखेंगे डोगरा डायनेस्टी एंड हो जाएगी, jammu and kashmir India का पार्ट बन जाएगा, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, जो कि अगली वीडियो में देखेंगे। चलिए, PRATAP SINGH was a scholar and administrator, अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर थे no doubt. During his British interference increase to maximum, important बात है दोस्तों। देखो महाराजा गुलाब सिंह के साथ इनकी ट्रीटी हुई थी, बोला जी हम इंटरफेरेंस नहीं करेंगे इंटरनल मैटर्स में, ठीक है जी। दस साल महाराजा गुलाब सिंह ने रूल किया। Then उनके बाद में देखेंगे रणबीर सिंह जब आते हैं, इनके टाइम पे थोड़ी बहुत इंटरफेरेंस शुरू हो ही चुकी थी अंग्रेजों की, और लेकिन PRATAP SINGH के टाइम पे बहुत तगड़ी लेवल की इंटरफेरेंस हो गई। इतनी इंटरफेरेंस हो जाएगी कि दोस्तों कुछ टाइम के लिए इनको हटा ही दिया जाएगा, एज महाराजा हट जाएंगे। तो ये भी अगर आपसे सवाल पूछें, which of the following rulers was removed for a time, for a some time, ठीक है, फ्रॉम his seat या from throne by the Britishers, तो PRATAP SINGH। अभी आने वाले स्लाइड्स में आपको पता लगेगा। चलो जी, He was succeeded by his nephew Hari Singh. इसके बाद में इनके भतीजे हैं हरि सिंह आ जाएंगे, देन उसको हम देखेंगे। चलिए जी, तो इनके अगर आप एडमिनिस्ट्रेटिव सोशल इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को अगर हम पढ़ना स्टार्ट करें, number one very very important point, he abolished begar. He abolished begar. दोस्तों बेगार सिस्टम, फोर्सफुली काम कराना, बिना पैसे के काम करवाना किसी से, वो बेगार होता है, ठीक है जी, नॉर्मल बात है। हिस्ट्री में ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। और इन्होंने ये क्या कर दी, एबॉलिश। महाराजा गुलाब सिंह ने रिफॉर्म्स लाए थे, रणबीर सिंह ने भी इसमें कुछ रिफॉर्म्स लाए थे, टोटल एबॉलिश नहीं हुआ। एबॉलिश करने वाले कौन हैं? मिस्टर PRATAP SINGH है, महाराजा PRATAP SINGH है, याद रखेंगे। नेक्स्ट, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन में क्या योगदान है इनका, आइए देखते हैं दोस्तों। इनसे पहले आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं, थोड़ा सा पीछे चले जाएं आप। अगर आप रणबीर सिंह पे पहुंचे, ठीक है, अगर आप रणबीर सिंह पे पहुंचे तो आप देखेंगे रणबीर सिंह तो जो महाराजा थे, इन्होंने एक रोड बनवाया था, बनिहाल काट रोड, बनिहाल काट रोड, जिसको हमने बोला बीसी रोड, ठीक है जी, बीसी रोड, ठीक है, बीसी रोड याद रखना पहले। दूसरा उन्होंने आप देखेंगे एक और रोड बनवाया था रावलपिंडी टू श्रीनगर। ये दो रोड्स उन्होंने बनाए थे, इनके बारे में देखते हैं दोस्तों। इन्होंने बनवाया झेलम वैली काट रोड, कौन सा? झेलम वैली काट रोड, जो आप देखेंगे कोहाला टू बारामूला से कनेक्ट करता है। ये भी बारामूला, ये कोहाला, ठीक है, बारामूला से, कोहाला से बारामूला, और बाद में उसको और ज्यादा एक्सटेंड किया गया था और ये श्रीनगर तक पहुंचा था, ठीक है, ये रोड इन्होंने बनवाया। 1922 Banihal Cart Road was open for public. देखो पिछली वीडियो में कुछ लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर महाराजा PRATAP SINGH ने बनवाया था बनिहाल कार्ट रोड। नहीं, बनिहाल कार्ट रोड इन्होंने ओपन करवाया था कॉमन लोगों के लिए। पहले वो रॉयल रोड हुआ करता था, यहाँ पे सिर्फ सरकारी गाड़ियां जाएंगी, सरकार की गाड़ियां जाएंगी, ठीक है जी, रॉयल लोग जाएंगे, बट इन्होंने कॉमन लोगों के लिए भी ओपन कर दिया था, ये भी बात याद रखें दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास the Sialkot to Jammu railway line was inaugurated in 1890। Dates बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, डेट्स बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, जो होगी मैं खुद बताऊंगा, ठीक है, मैं खुद बताऊंगा। चले जी, jammu and kashmir में पहली बार रेलवे लाइंस बिछाई गई दोस्तों, पहली बार रेलवे लाइंस बिछाई गई सियालकोट टू जम्मू, सियालकोट टू जम्मू, ठीक है जी। चलो, और टेलीग्राफ लाइंस वर एक्सटेंडेड, वर्ड पे चले जाना, एक्सटेंडेड, एक्सटेंड किया इन्होंने, ठीक है। इससे पहले रणबीर सिंह ने एस्टेब्लिश कर दिए थे टेलीफोन, टेलीग्राफ्स, टेलीफोन्स नहीं। तो ये क्या करेंगे, Jammu and Kashmir was connected by telephones, तो टेलीफोन लाइंस भी बिछाई गई इनके टाइम पे। देखो नई जो चीजें हुई, नई जो चीजें, रेलवेज नई है, ठीक है, टेलीफोन्स नए हैं, इन्होंने इंट्रोड्यूस किए, ठीक। दो इंपॉर्टेंट बातें। इरिगेशन एग्रीकल्चर को फ्लरिश करने के लिए, देखो इरिगेशन बड़ी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इरिगेशन पानी से ही तो होगा, पानी से। अर्लियर आपको पता है ऐसे कोई पंप नहीं थे, बोरवेल्स नहीं थे, इतने टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो कैनाल्स एक रोल इंपॉर्टेंट प्ले करती थी, एक जगह से दूसरी जगह पानी जाएगा खेतों में लोगों के।
ठीक है जी। तो इन्होंने न्यूमरस कैनाल्स बनवाई थी, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट कैनाल्स अगर आप देखेंगे तो प्रताप कैनाल और रणबीर कैनाल सबसे बड़ी कैनाल है लेंथ वाइज भी अगर आप देखेंगे दोस्तों। रणबीर कैनाल आज भी आपको जम्मू सिटी में देखने को मिल जाएगी, जम्मू में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। आरसपुरा तक ये कैनाल जा रही है, रणबीर कैनाल वेरी इंपॉर्टेंट। अगला है प्रताप कैनाल, ये भी आपको अखनूर की तरफ मिल जाएगी, अखनूर की तरफ मिल जाएगी दोस्तों। कठुआ में आप देखेंगे बसंतपुर, ठीक है, देन उज्ज कैनाल और कश्मीर में अपर झेलम कैनाल। इसके अलावा और भी कैनाल्स इन्होंने बनवाई थी, बट ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर आप ध्यान रखें। कैनाल्स में अगर सबसे बड़ा नाम कोई आएगा वो PRATAP SINGH होगा। एक बात मेरी समझें, देखो यहाँ पे ये जो कैनाल आपको दिखाई दे रही है रणबीर कैनाल, आप अक्सर कंफ्यूज हो जाएंगे रणबीर कैनाल को रणबीर सिंह ने बनवाया, नहीं, रणबीर कैनाल को उनके बेटे PRATAP SINGH ने बनवाया, रणबीर कैनाल को उनके बेटे PRATAP SINGH ने बनवाया, ठीक है। रणबीर कैनाल भी PRATAP SINGH ने, प्रताप कैनाल भी PRATAP SINGH ने बनाए। चलो जी दोस्तों, jammu and kashmir में पहला हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट जो है इन्होंने लगवाया था। कहाँ पे? मोहरा में। मोहरा कहाँ पे है? बारामूला में। मोहरा बारामूला में हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, आप ये बोल सकते हैं कि डैम जो बिजली प्रोड्यूस करेगा, ठीक है जी। 1907 में, date again is not important, ठीक। देन पाकिस्तान अटैक करेगा तो ये आप देखेंगे टूट जाएगा, देन उसके बाद में इसको बिल्ड नहीं किया गया। चलें जी, तो पहला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो था इन्होंने ही बनवाया था। एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में अगर आप देखेंगे इनकी contribution, Maharaja PRATAP SINGH establish department of agriculture. Agriculture को देखने के लिए एक अलग डिपार्टमेंट ही इन्होंने तैयार कर दिया, department of agriculture. A model agriculture farm was set up at Srinagar for the spread of knowledge about the scientific methods of cultivation. Serious efforts were made to improve the horticulture. दोस्तों हॉर्टिकल्चर क्या होता है आपका? फ्रूट्स वेजिटेबल्स की खेती को ही हम क्या बोलते हैं? हॉर्टिकल्चर बोलते हैं। Foreign experts were employed for the purpose, ठीक है। इन्होंने ऐसे बोला गया है कि हॉर्टिकल्चर को इन्होंने अच्छा बनाने के लिए फॉरेन से भी लोग बुलाए थे, ब्रिटिश इंडिया से इन्होंने लोग बुलाए थे जो कि इस पे रिसर्चेस करें और यहाँ की मिट्टी को देखें, स्टडी करें और इनकी हेल्प करें। तो यहाँ पे इन्होंने ये सारे काम किए थे, ठीक। नेक्स्ट है हमारे पास promotion of tourism, very very important दोस्तों। जितने टूरिज्म इनके टाइम पे कश्मीर में बढ़ी है, इनसे पहले नहीं थी, इनसे पहले नहीं थी, ठीक है जी। चलो जी, during Maharaja PRATAP SINGH period the era of tourist traffic started in the right earnest in the state, याद रखें। The world famous house boats were first constructed during his reign. देखो दोस्तों कहानी क्या थी मैं आपको बताता हूँ। इनके टाइम पे जो अंग्रेज लोग थे ना, इनका आना जाना कश्मीर में बढ़ा, इनका आना जाना कश्मीर में बढ़ा और कश्मीर इनको बहुत खूबसूरत लग रहा है, बहुत खूबसूरत लग रहा है। अब यहाँ पे इन्होंने तो यहाँ तक कि ये प्लान बना लिया था कि जाके महाराजा को बोलते जनाब एक काम करो, हमें थोड़ी ज़मीन दे दो, हम ज़मीन दे दो। हम बोले ज़मीन क्या करेंगे आप? बोला जी हम क्या करेंगे, कॉलोनी बनाएंगे अपने रिटायर ब्रिटिश ऑफिसर्स के लिए, तो आप हमें ज़मीन दे दो। तो सब महाराजा PRATAP SINGH बोलते हैं जनाब ज़मीन तो नहीं दे सकते हम आपको, हम ज़मीन नहीं देंगे भाई, ना हम बाहर वाले को ज़मीन देते हैं।
ठीक है जी, ज़मीन हम आपको नहीं देंगे। तो जब ज़मीन नहीं दिया देन उन्होंने देखा ज़मीन लेना था तो कॉलोनीज बनानी थी, तब उन्होंने हाउस बोट्स बनवाए अपनी ज़रूरत के हिसाब से, जो जो चीज़ें उनको चाहिए थी अपनी सहूलियत के हिसाब से उन्होंने वो वो चीज़ें हाउस बोट्स में लगाई। और उस टाइम से हाउस बोट्स जो शुरू हो गई हैं कश्मीर में। आज डल लेक में आपको बड़ी ज़्यादा हाउस बोट्स देखने को मिलती हैं जो उसकी खूबसूरती को चार चांद लगाती हैं दोस्तों। ठीक है जी, चलो जी, तो आप देखेंगे इनके टाइम पे हाउस बोट्स आए। Many efforts were made by the Englishman to obtain the right of purchasing land for building houses. जब ये नहीं मिले, and this would have turned Kashmir into a British colony. The Maharaja refused to entertain the proposal and actually led to the construction of houseboats. ये कहानी मैंने आपको बता दी। एजुकेशन में तगड़ा कंट्रीब्यूशन इनका है, बहुत तगड़ा कंट्रीब्यूशन है। ठीक है, जैसे कि आप देखेंगे दोस्तों, इन्होंने बनाया श्री प्रताप कॉलेज श्रीनगर, इंडिया में, सॉरी इंडिया का भी बोल सकते हैं। अच्छा, jammu and kashmir का सबसे पुराना ओल्डेस्ट कॉलेज जो है श्री प्रताप कॉलेज श्रीनगर 1905, ये डेट याद रखना, ये डेट याद रखना। ठीक है जी, oldest college in J and K. Prince of Wales college, दोस्तों आज आप देखेंगे जम्मू के जीवल में बड़ा ही फेमस कॉलेज है साइंस कॉलेज, प्रेस्टीजियस कॉलेज है, जिसे हम क्या बोल देते हैं, साइंस कॉलेज बोल देते हैं। दोस्तों ये साइंस कॉलेज क्या है, प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज। तो आपको इस पर भी सवाल पूछेगा, which of the following college earlier known as Prince of Wales college, तो आप बोलेंगे कौन है, आ, आपका साइंस कॉलेज था जो आज का है। ठीक है, Amar Singh technical institute Srinagar, Amar Singh college भी बोल देते हैं इसको, ठीक है जी, या PRATAP SINGH टेक्निकल इंस्टीट्यूट जम्मू। और एक लाइब्रेरी, दोस्तों पहली लाइब्रेरी किसने बनवाई थी अगर आपको याद आ रहा होगा, रणबीर सिंह ने, रणबीर लाइब्रेरी। ठीक है जी, जब उन्होंने जम्मू में लाइब्रेरी बनवाई थी तो इन्होंने उसी के जैसी एक लाइब्रेरी श्रीनगर में भी बनवाई, ठीक है जी, और वो है श्री PRATAP SINGH लाइब्रेरी। ठीक है, चलो जी, jammu and kashmir में पहली बार वैक्सीनेशन हुई लोगों की, पहली बार। दोस्तों वैक्सीनेशन का मतलब टीकाकरण, टीकाकरण। देखो वैक्सीनेशन जो है एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, इससे पहले वैक्सीनेशन का कोई हमें पता नहीं था। ठीक, तो आप देखेंगे अराउंड 1892 के आसपास jammu and kashmir में कॉलरा और स्मॉल पॉक्स जैसी बीमारियां फैली। ठीक है, तो ये वायरसेस से होती हैं। ठीक है जी, स्मॉल पॉक्स जैसे अगर आप देखेंगे, ठीक, तो इसको रोकने के लिए वैक्सीनेशन इन्होंने इंट्रोड्यूस की है। तो पहली बार वैक्सीनेशन इन्हीं के टाइम पे जो है ये लगाई गई थी दोस्तों, ये भी याद रखें। ठीक, नाउ बात करते हैं Maharaja's relation with British government, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। जैसे मैंने आपको पहले बता दिया कि महाराजा PRATAP SINGH के टाइम पे सबसे ज़्यादा contribution, contribution sorry, interference British India government जो है उसकी रही है। ठीक है जी, क्यों ये कब्जा करना चाहते थे कश्मीर के ऊपर? कश्मीर के ऊपर इसलिए कब्जा करना चाहते थे दोस्तों, अगर आप ये देखेंगे, अभी मैप इधर मैंने लगाया नहीं है, कश्मीर अगर आप देखेंगे जो आज पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर का इलाका है, गिलगित बाल्टिस्तान, ठीक है जी, वो वाला पूरा इलाका, तो देखेंगे इसके ऊपर लगता है अफगानिस्तान, इसके ऊपर लगता है अफगानिस्तान, ठीक है, और अफगानिस्तान के ऊपर होता है रशिया।
अफगानिस्तान के ऊपर रशिया, ठीक है जी, यूएसएसआर, ठीक है जी। फिर रशिया के इन्फ्लुएंस में सारा का सारा इलाका था, तो रशिया भी एक्सपेंशन कर रहा था। अब इनको ये डर था कि जो रशिया है इंडिया में ना आ जाए, इंडिया हमारी बहुत इंपॉर्टेंट कॉलोनी, तो एक बफर स्टेट क्रिएट करना चाहते थे जम्मू एंड कश्मीर को। अब इनका ध्यान जम्मू एंड कश्मीर पे था, दो इनकी वैसे तो ट्रीटी साइन हुई थी गुलाब सिंह के साथ, पचहत्तर हज़ार रुपये में खरीदी हुई है स्टेट, ठीक है, ट्रीटी ऑफ अमृतसर, कि भाई हम आपके इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे, लेकिन पूरी की पूरी कोशिश ये करते हैं और इनकी कोशिश यहाँ तक आते आते बहुत तगड़ी हो जाती है, हटाई देंगे महाराजा को, ठीक है। चलो जी, इनके टाइम पे एस्टेब्लिशमेंट ऑफ ब्रिटिश रेसिडेंसी होते, एक रेसिडेंट आके इनका दरबार में बैठेगा। 1885 में एस टी जॉन नामक बंदा जो है appointed as first resident in state, very important, very important, very very important बोलूंगा दोस्तों। इस पे सवाल वैसे नहीं पूछा गया है लेकिन पूछा जाएगा, पूछा जाएगा, ठीक है जी। S T John was the first resident था, ठीक है जी। 1888 में John was replaced by C Plowden. Plowden इसको बहुत परेशान करता दोस्तों, महाराजा PRATAP SINGH को प्लॉडन जो है ये बहुत ज़्यादा परेशान करेगा, ठीक है जी। क्या करता है आप देखेंगे Plowden, he once set about planning to remove Pratap Singh as Maharaja and annex the state, ठीक है जी। एक बार तो इसने इस तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट के कान भरे हैं, बोला जी अनफिट है, इससे रूल नहीं हो रहा है, महाराजा PRATAP SINGH से महाराज इज अनफिट टू रूल, ठीक है जी। और बोल दिया, यहां तक ये भी बोल दिया कि भाई आ, जो मैं रेसिडेंट इनके यहाँ पे बैठा हूँ, मेरे को मारने की कोशिश की जा रही है, मेरे को पॉइजन देने की कोशिश की है महाराजा PRATAP SINGH ने, तो अनसाउंड माइंड है, इनको हटाओ जी। और आप देखेंगे तो डेपोजिशन ऑफ PRATAP SINGH, ठीक है जी, तो आप देखेंगे इनको हटा भी जाया जाएगा, ठीक है, डी थ्रोन कर दिया जाता है, डी थ्रोन कर दिया जाता है महाराजा PRATAP SINGH को, ठीक है जी। Plowden wrote to Viceroy that Maharaja lacked intelligence and would be hindrance in the improvement of the state. State के लिए ठीक नहीं है, ये सारी बातें उसने क्या कर दी हैं, बोल दी हैं दोस्तों। महाराज को हटा दिया गया। और आप देखेंगे establishment of British political agency in Gilgit. दोस्तों एक फ्रंटियर स्टेट है, इसके बाद में ऊपर हमने बोला अफगानिस्तान, तो यहाँ पे बॉर्डर जो बना रहा है, ये इलाका जो बॉर्डर वाला जो इलाका था, तो यहाँ पे एक ब्रिटिश एजेंसी एस्टैब्लिश कर दी, ब्रिटिश एजेंसी एस्टैब्लिश कर दी 1891 में in Gilgit, and this agent was the sole in charge of civil, political and military administration of this district. और पूरा का पूरा कंट्रोल इसके हाथ में दे दिया गया कि आप इस पे कंट्रोल करेंगे और आप इसको एडमिनिस्टर करेंगे, ठीक है दोस्तों। अब ये टाइम था, बट विद टाइम जब इनको हटा दिया गया, इंडियन मीडिया ने हल्ला कर दिया दोस्तों, इंडियन मीडिया ने हल्ला कर दिया, ठीक है, क्योंकि ये टाइम था फ्रीडम स्ट्रगल का, फ्रीडम स्ट्रगल का टाइम था, तो जब हटा दिया तो इंडियन लोग भड़क गए सारे के सारे, ठीक है। इंडियन, गुस्सा नहीं करना मेरी बात का कोई, इंडियन में इस कॉन्टेक्स्ट में बोल रहा हूँ बिकॉज अभी तक इंडिया का पार्ट jammu and kashmir नहीं था, ठीक है, इसलिए इंडियन बोल रहा हूँ, ठीक है। हाँ चले, अब क्या हो गया, हो गया ये। अब मीडिया ने हल्ला उठा दिया भाई, मीडिया क्या बोल रही है भाई, ये आपका तो ये काम है, आपका ये काम, आप अपने वादों से मुकर जाते हैं, इस बार फिर वादों से मुकर, आपने जब ट्रीटी में साइन किया है, जब बोला है इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, आप किस तरीके से इंटरफेयर कर सकते हैं, ठीक। तो पूरी की पूरी मीडिया जब छापना स्टार्ट किया, इनके ऊपर प्रेशर बना, तो दोबारा से आ, मिस्टर PRATAP SINGH जो हैं उनको बहाल किया जाता है, दोबारा से उनकी स्टेट जो है उनको वापस दी जाती है, बट एक शर्त पे कि आप क्या करेंगे, एक रेसिडेंट हमारा पक्का ही अपने इधर रखेंगे, और ठीक है, और देन इन्होंने ये सारा काम किया, गिलगित अपने कब्जे में ले लिया। दोस्तों अपनी ज़िंदगी के एंड में आप देखेंगे पहुंचते पहुंचते जब इनका रूल ख़त्म हो जाना और इनकी डेथ हो जानी है, महाराजा PRATAP SINGH जो है एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाते हैं। दोस्तों कौन सी council? Executive council, legislative council नहीं बोल रहा हूँ। लेजिस्लेटिव काउंसिल का मतलब होता है लॉ बनाएगी, जो जो लॉ मेकिंग करेगी, ठीक है। अभी तक लॉ मेकिंग जो है वो किंग खुद ही है, ठीक है जी, बट लॉ की इंप्लीमेंटेशन, गवर्नमेंट की फंक्शनिंग में स्मूथनिंग करने के लिए एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाई गई है दोस्तों। एग्जीक्यूटिव काउंसिल को अगर आपको मैं समझाऊं तो आप कैबिनेट समझ सकते हैं, एक कैबिनेट समझ सकते हैं। कितने मेंबर्स की? पांच मेंबर्स की, ठीक है जी। और PRATAP SINGH जो है उसके खुद ही प्रेसिडेंट थे। हाईएस्ट अपील इन्हीं की थी, मर्जी इन्हीं की थी, लेकिन इनसे डिफरेंट मेजर डिसीजन जो है इनके एडवाइजेस पे लिए जाते थे स्टेट में, ठीक है जी। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं महाराजा PRATAP SINGH के बारे में। एजुकेशन याद रखें, पहला PRATAP SINGH college Srinagar, Prince of Wales college Jammu, 1905, 1905 पहली बार रेलवे बिछाई गई, पहली बार रेलवे बिछाई गई। टेलीग्राफ लाइन जो ऑलरेडी बिछी हुई थी उसको एक्सटेंड किया गया, ठीक है जी। फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बनाया गया। प्रताप कनाल, रणबीर कनाल इन्होंने बनवाई, बसंतपुर कनाल, उज्ज कनाल, बसंतर कनाल, अच्छा ठीक है, अच्छा अपर झेलम कनाल, ठीक। देन बनिहाल कार्ट रोड को ओपन कर दिया आम लोगों के लिए भी, ठीक है जी। और इन्हीं के टाइम पे ब्रिटिश रेसिडेंट्स आके बैठता है S T John, S T John, और इन्फ्लुएंस इतना तगड़ा हो जाता है कि इनको हटा भी दिया जाता है कुछ टाइम के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है महाराजा PRATAP SINGH के बारे में। अगली, अच्छा 1925 में इनकी डेथ हो जाती है। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे महाराजा हरि सिंह, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। महाराजा हरि सिंह बढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा रिफॉर्म्स भी ये करेंगे, रिफॉर्म्स करेंगे। तो इनके टाइम पे आप देखेंगे jammu and kashmir में एक तहलका समझ जाएगा दोस्तों, तहलका मच जाएगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखेंगे हरि सिंह 1925 से 47 तक रूल करेंगे और 25 का टाइम अगर आप देखेंगे इंडिया में तगड़े तगड़े मूवमेंट चल रहे हैं, और वो किस बेसिस पे चल रहे हैं? डेमोक्रेसी पे। सॉरी, डेमोक्रेसी पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे ऐसे मूवमेंट चलेंगे, वहाँ पे चलेंगे क्विट इंडिया मूवमेंट, वहाँ यहाँ पे क्विट कश्मीर मूवमेंट भी एक चलेगा, आपको पढ़ेंगे अगली बार हम, ठीक है। तो बोलेंगे भाई राजा की गवर्नमेंट खत्म करो और एक एस्टेब्लिश गवर्नमेंट, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होनी चाहिए। तो इस तरीके से आप देखेंगे jammu and kashmir में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो जाएंगे, कम्युनल क्लैशेस भी हो जाएंगे। महाराज हरि सिंह अपने ज़िंदगी के लास्ट में आप कह सकते हैं कि वैसे भी अगर आप jammu and kashmir इंडिया का पार्ट ना बनता तो यहाँ पे वैसे भी डेमोक्रेसी एस्टैब्लिश होनी ही होनी थी, क्योंकि लोग इस बात की डिमांड कर रहे थे। ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then thank you very much, have a nice day.